टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम में नहीं है MuhammadShami, पर क्या टीम इंडिया को खलेगी उनकी कमी? यही बात डिस्कस करने के लिए आए हैं। MuhammadShami की किस्मत किससे लिखी हुई है?
कच्ची पेंसिल से। बड़ा फेमस पंजाबी गाना है, रेफरेंस समझ गए होगे, टेन पॉइंट्स टू you.
ओहो, पर MuhammadShami की किस्मत में घोड़े क्यों लगे हुए हैं?
है जी, वो तो कहते हैं वो टीवी डिबेट पे आके घोड़े खोल लो टाइप ऐसा कुछ कहते हैं।
हाँ, मतलब वो भी कहते हैं, लेकिन MuhammadShami की किस्मत बहुत खराब चल रही है। पहले तो उनको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की स्कीम ऑफ थिंग्स से ही बाहर कर देते हैं। आपने I P L बढ़िया खेला तो मैं क्या करूं, आप अभी हमारे हिसाब से ऑस्ट्रेलिया नहीं जा रहे, ऐसा कोच राहुल द्रविड़ साहब ने और टीम मैनेजमेंट ने डिसाइड किया। फिर आया एशिया कप और हो गई बहुत पिटाई
और उसके बाद सारे लोगों ने जो बाद में पेलना शुरू करा है पूरे टीम को, सेलेक्टर्स को, कि अगर आपके पास एक बुमराह नहीं है तो क्या कोई और बूम बूम नहीं कर सकता।
फिर कि भाई, तो उन्होंने कहा कि नहीं, MuhammadShami कर सकते हैं बूम बूम। तो MuhammadShami को उन्होंने लेकर डाल दिया रिजर्व्स में, और क्योंकि बहुत टाइम से MuhammadShami ने क्रिकेट नहीं खेली थी तो उनको ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट जो टी ट्वेंटी सीरीज है उसमें शामिल कर लिया गया।
हम्म
अब आ गया कोविड,
ओहो, ये कहाँ कहाँ से रह रह के आ जाता है।
मतलब दो हज़ार बीस में आया था कोविड, लेकिन MuhammadShami के लिए अब आया है कोविड।
नहीं, वो इसीलिए क्योंकि एक तो इतने टाइम से सारे फैंस प्रेशर बना रहे थे कि MuhammadShami को क्यों इग्नोर किया जा रहा है, सिर्फ इसलिए कि एक लास्ट ईयर जो जितने भी टी ट्वेंटीज खेले उसके अंदर बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा, तो इसके बेसिस पे आप अभी पूरे साल बाहर ही रखोगे। बंदा अगर अच्छा I P L खेल रहा है तब भी बाहर रखोगे, ये कैसा लॉजिक है?
हाँ, मतलब जो बंदा अच्छा नहीं खेल रहा उसे I P L में करोड़ों रुपए पे ले लेते हैं, लेकिन जो बंदा I P L में अच्छा खेल रहा है उसको कम से कम आपको स्टैंड बाई बॉलर तो बनाना चाहिए था।
हाँ
लेकिन जो पूरी की पूरी डिबेट है इस पर आप आज डिस्कस करने बैठे हैं कि Mohammed Shami actually team team India क्यों नहीं चाह रही थी कि MuhammadShami ऑस्ट्रेलिया वाली टीम में हो, क्योंकि उनका जो पुराना रिकॉर्ड है, अगर ओवरऑल उनका टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रिकॉर्ड देखा जाए तो MuhammadShami का बुरा है, इसमें कहने में कोई दो राय नहीं, क्योंकि इकोनॉमी जो है उनकी लगभग दस के करीब है, डेथ ओवर्स में भी वो पिटते हैं, तो इस वजह से MuhammadShami को आपने नहीं रखा।
हाँ करेक्ट।
पर भैया अगर आप सारी की सारी चीजों का क्राइटेरिया लास्ट I P L बना रहे थे तो लास्ट I P L में तो बंदा कमाल कर रहा था,
<laughs> हाँ, मतलब अगर आप बैटिंग की बात करते हो, दिनेश कार्तिक साहब अचानक से I P L में फूटे थे एकदम से आउट ऑफ नोवेयर। आप उनको अचानक से देखते हो कि भाई ये बंदा मेरे को बहुत बढ़िया लग रहा है,
बहुत बढ़िया लग रहा है, इसे दस बॉल खिलाऊंगा हर मैच के लिए।
हर मैच में भुवनेश्वर कुमार के बाद उतारूंगा भले चाहे, लेकिन उतारूंगा जरूर।
हाँ, लेकिन दस दस बॉल के लिए मैं एक स्पेशलाइज्ड प्लेयर रखूंगा टीम में।
लेकिन MuhammadShami की जब बात आती है, भाई कौन हो तुम?
और भाई मतलब क्या हो तुम? <laughs> मैं तो
अरे यार,
मैं तो ये पूछूंगा कि भाई सिलेक्टर साहब आप कर क्या रहे हो, मतलब आपको अब पता चला। और मजे की बात, सबसे मजे की बात जो मुझे टीम सिलेक्शन की लगती है, MuhammadShami को कोविड है, इस वजह से वो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट सीरीज में नहीं खेल पाएंगे, तो उनका रिप्लेसमेंट किसे दिया गया है?
उमेश यादव
जो क्योंकि MuhammadShami एक साल से नहीं खेले, उमेश यादव दो तीन साल से नहीं खेले,
सर तीन साल सर, मजाक नहीं है, आखिरी बारी दो हज़ार उन्नीस में खेल रहे थे।
मतलब मोहम्मद और उमेश यादव खुद अनफिट चल रहे हैं इस टाइम पर, जिस वजह से वो काउंटी क्रिकेट नहीं खेल पा रहे। तो मतलब ये पता नहीं जी कौन सा नशा करता है, एलेक्सा से बजवाऊंगा आज मैं।
ये वो लोग भजवा रहे होंगे ऑलरेडी, आप तो अपने दिल की तसल्ली करा रहे हो।
हाँ।
लेकिन उमेश यादव को आप लेके आते हो, मैं आपसे सिर्फ सिंपल एक चीज पूछना चाहता हूँ, मतलब आप लोग के दिमाग में ये सवाल होगा, कहाँ गए नटराजन, कहाँ गए सिराज, कहाँ गए वो आपके दीपक चहार और जितने भी वो थे ना कि ये स्पेशलिस्ट वो स्पेशलिस्ट।
हाँ भाई, मतलब अगर अभी तक आप जितने भी बॉलर्स को हिट the deck bowlers लाएंगे, प्रसिद्ध कृष्णा लेकर आएंगे, ठीक है ना, सिराज, हम इतने सारे हमने फास्ट आउटराइट फास्ट बॉलर्स को भी ट्राई किया पिछले एक डेढ़ साल में, हमने बहुत सारे मीडियम पेसर्स को भी ट्राई किया जो कि बड़े बढ़िया विकेट दिलाते थे, शार्दुल ठाकुर थे, हमने दीपक चाहर का नाम लिया।
हाँ ये भी ये भी ये भी
मतलब ये सारा का सारा जब बुमराह को चोट लगी तब आपको रिप्लेसमेंट के रूप में आपको आवेश खान नजर आए, और अब जब आवेश खान को चोट लगी, आवेश खान को वैसे कोई चोट नहीं लगी, आवेश खान ने जब टीम इंडिया को, पूरे इंडिया के लोगों को चोट दी, जिम्बाब्वे से पिटकर, वेस्ट इंडीज से पिटकर, हांगकांग से पिटकर,
आवेश खान, चोट नहीं। अच्छा उसके बाद भी ये बोला एशिया कप में कि भाई आवेश खान ना बीमार हैं तो इसीलिए उनको आगे खिला देना।
भाई बीमार बॉलिंग कर रहे थे वो।
अच्छा तो उसके बाद भी चलो मान लिया, जितने आपने लॉजिक देके उनको एशिया कप में खिलाया कि नहीं अच्छा बॉलर है अच्छा बॉलर है, अभी थोड़ा सा ऐसे है लेकिन अच्छा बन जाएगा, तो अब क्यों नहीं है ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट?
हाँ, तो ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका के, ऑस्ट्रेलिया साउथ अफ्रीका में भाई रिजर्व्स में भी नहीं है वर्ल्ड कप के।
अभी तक बीमारी ठीक नहीं हो रही इनकी। हाँ
तो मतलब ये जो टीम सिलेक्शन ने जो इतना बढ़िया सिलेक्शन किया है कि हम रोजाना उठते हैं बेड से सोचते हैं कि आज क्या सोच रहे होंगे, <laughs> आज आज कौन सा नया काम होगा।
<laughs> आज कौन सा नया कांड करके बैठे होंगे।
तो चलिए MuhammadShami का करियर जो अगर लोगों को अगर फिर भी ये लगता है कि MuhammadShami को शायद टीम में नहीं होना चाहिए था।
अरे एक बीच में मैं सवाल बस पूछना चाहता हूँ, आपको क्या लगता है कि ऐसे ऊट पटांग कॉल्स ले कौन रहा है?
हम्म।
ये सिलेक्शन कमेटी ले रही है या फिर टीम मैनेजमेंट जो है जिसमें मतलब कोच भी हैं, जिसमें कप्तान भी हैं, वाइस कप्तान भी हैं के एल राहुल साहब?